हाद यूर फैंज असलाम लेकॉम वेल्सम बैक्टी बीटी बीस्पाय हाव यू दूइंग थैंक यू सो मच गाइस मुझे सपोर्ट करने के लिए और मेरी वीडियो को लाइक करने के लिए सो गाइस इस वीडियो में आज सिंपल फैवर को रिवेल करूँगी ये मुवी ब्लैक कमेडी क्राइम ट्रेइलर थीम पर बेच्ट है इस मुवी की डिरेक्टर है पॉल फेक ये मुवी एक 2017 झाविल पर बेच्ट है आजासिंपल फैवर इस नॉवी के आज़ियो ऐफ्सर है Anna Kendrick और Black Lively A Simple Favor रिलीस हुई September 14, 2018 में IMDB पर A Simple Favor को मिले है 6.8 stars out of 10 Rotten Tomatoes पर A Simple Favor 84% fresh है और इसका audience score है 73% A Simple Favor का Metacritic score है 67 Okay guys, let's go to reveal the movie Movie start होती है एक वीड़ो सिंगल मदर Stephanie Stummer से Stephanie का एक Vlog होता है Parents के लिए Delicious Recipes और Craft का एक दिन Stephanie अपने बेटे Miles Stummer को स्कूल से पिक करती है स्कूल के बाहर उसकी मुलाकात होती है एक Well-Dressed Lady Emily से Emily अपने बेटे Nikki को पिक करने आती है Mills and Nikki Best Friends होते हैं अब ये दोनों बच्चे अपने मॉम से प्लेडेर के डिमांड करते हैं इसी वज़ा से Stephanie Emily के साथ उसके घर चली जाती है Emily का घर काफी बड़ा था और वो Rich से कम नहीं थी Emily Stephanie को बताती है कि वो PR Director है एक Most Famous Fashion Company में Stephanie बहुत इंप्रेस थी Emily से Emily एक High Profile और Confident लेडी थी ये दोनों लेडीज ओवरडोस ले लेते हैं मैटेनेस का इन दोनों की हालत नशे से इतनी चूर थी कि ये दोनों लेडीज अपने Secrets खोल रही थी पहले Emily बताती है कि वो Perspirate हो गई है क्योंकि उसका Husband Sean Tonsend a successful man नहीं Sean एक English Professor होता है और उसकी Financial Situation भी ठीक नहीं थी फिर स्टेफनी अपना रात खोलती है कि उसने अपने स्टेफ ब्रोदर Chris के साथ सेक्स किया है दिन बादिन इन दोनों लेडीज के friendship deeper होती जा रही थी Emily को अपने जॉब में मसले हो रहे होते हैं इसलिए वो स्टेफनी से मदद मांगती है स्टेफनी निकी को बेबिसेट कर लेगी क्योंकि Sean भी लंडन गया होता है अपनी injured मदर के पास दो दिन गुज़र गए होते हैं और Emily का कुछ अदा पता नहीं था ना तो Emily के कोई call आ रही होती है और ना ही कोई text स्टेफनी कॉल करती है Emily के office Dennis Lailon में वहाँ से पता चलता है Emily मियामी गई हुई है स्टेफनी इस बात के बाद Sean को call करती है और Sean पुलीस से contact करता है निकी बार बार Emily का पूछ रहा था स्टेफनी से स्टेफनी फैसला करती है कि वो खुद Emily का पता लगाएगी स्टेफनी Emily के office चली जाती है abstract questions के answer मांगने Emily के office में किसी को Emily के बारे में कुछ नहीं पता था अब स्टेफनी वहाँ से खाली हाथ नहीं जा सकती थी स्टेफनी छुपते छुपते Emily के cabin में पहुचती है स्टेफनी को उधर से ही Emily के एक photo मिलती है जो table के उपर height थी स्टेफनी को missing person flyers बनाने होते हैं और उसके पास Emily की एक भी picture नहीं थी इसी वजह से स्टेफनी Emily की picture वहाँ से उठा लेती है अब Sean और स्टेफनी Emily के missing posters हर जगा रहे होते हैं next morning detective summer whale आते हैं Emily के बारे में Sean से बात करने के लिए summer whale का कहना था Emily ने जूट बोला है आप लोगों से वो मियामी नहीं गई स्टेफनी इस विलोग की एक fan स्टेफनी को email करती है कि उसने Emily को मिचन गेन में देखा है कुछ दिनों के बाद पुलीस को एक summer cam के पास से Emily के कार मिलती है उस जगा की investigation के बाद Emily के डूबी हुई लाश एक लेग से मिलती है Emily के funeral के बाद स्टेफनी और Sean एक दुस्टरे के गम में शरीक हो जाते हैं और इनकी ये attachment इन दोनों को sexual relationship में डाल देती है नेस्ट डिटेक्टिव समर वेल Sean से Emily के हवाले से बात करने आते हैं लिकिए Sean घर पे नहीं होता स्टेफनी उनका tan करती है डिटेक्टिव का कहना था Emily का liver damage था और Emily के body system में भारी मिगदार में heroine मिली है और डिटेक्टिव इस बास से हैरान थे कि Sean ने Emily के life insurance के 4 million dollars निकाले हैं अब स्टेफनी को letter receive हो रहे होते हैं जिस letters में स्टेफनी की सिर्फ insult थी जो भी उसके और उसके brother के बेच हुआ इस पास से स्टेफनी को ये भी याद आ रहा होता है कि स्टेफनी का late husband Davis कैसे मरा था Davis को स्टेफनी और Chris पर शक था इस शक के बिना पर वो स्टेफनी पर जासूसी करता था इधन डेविस और Chris गी मिसंडेस्टेंडिंग दूड करने के लिए long drive पर गए और उन दोनों की car crash में दैथ हो गई इस हादसे के लिए स्टेफनी खुद को कसूरवार समझती रही इन torture letters में ऐसी ऐसी बाते लिखी थी जो स्टेफनी ने सिर्फ Emily को बताई थी स्टेफनी को अंदाजा था कि ये mysterious person Emily के सारे राथ जानता है स्टेफनी को Emily के past के बारे में सब को जानना था Emily के घर के hallway में Emily का एक portrait था और वो paint किया था Dina Highland ने स्टेफनी जाती है Dina से मिलने Dina का कहना था इस painting में जो लड़की है उसका नेम Claudia है और वो लेडी एक कौन आर्टिस्ट है Claudia कितने साल से गाइब है उसका कोई अता पता नहीं स्टेफनी का सवाल था कि वो Michigan के बारे में कुछ जानती है Dina एक information देती है जिससे स्टेफनी को एक lead मिलती है स्टेफनी जाती है एक summer camp summer camp की एक air book देखने पर स्टेफनी को मालूम पड़ता है Emily का real name Hope Maclindon है और Emily की एक twin sister भी है Faith Maclindon इस बारे में details जानने के लिए स्टेफनी Hope और Faith की Mother Migrate से मिलने जाती है Migrate बहुत ही rude woman थी लेकिन वो स्टेफनी को बताती है जब Hope और Faith 16 years की थी उन दोनों ने wing house में fire लगा कर अपने ही father को मार दिया और वो दोनों उस दिन के बाद से ही गायब है scene के दुसरे हिस्से में Emily surprise देती है Sean को Sean के favorite restaurant में Emily का कहना था Sean ने insurance money को निकाल लिया जिससे इन सब की सारी problem solve हो जाएंगी और वो इस country को छोड़ देंगे स्टेफनी अपने vlog के जरी Emily को encrypt hint देती है कि उसे Emily का dark side मालूम चल गया है और Emily अपनी ही कबर पर स्टेफनी से मिले Emily स्टेफनी से मिलने आती है भी खुलासा करती है कि Hope और उसकी twin sister ने ही अपने अभी उसे father को आग लगा के मार दिया और इन दोनों sisters ने एक दुसरे से दूर जाने का सूचा लेकिन इन दोनों का plan था कि एक मुकाम पर पहुशने के बाद ये दोनों फिर एक दुसरे से मिलेंगी लेकिन Faith कभी वापस ही नहीं आई और Emily अपना career और family बिल्ड करने में लग गई 14 years गुजरने के बाद Faith ने Emily से contact किया Emily अपनी twin sister से मिलने गई Faith alcoholic और heroine addicted थी और Faith ने Emily को blackmail करना शुरू कर दिया million dollars देने के लिए वरना वो police को इन दोनों के crime के बारे में सब बता देगी लाचार होकर Emily मान जाती है excitement में Faith लेक में swimming करने भागती है Emily भी उसके पीछे जाती है और Emily अपने defense में Faith को डबा के मार देती है और Faith की उसी वक्त death हो जाती है और Emily Faith के death body लेक में ही भागती है लेकिन Emily स्टेफणी को जोट बोलती है कि Faith ने suicide कर ली थी और वो ये भी जोट बोलती है कि insurance scam का plan भी Sean का था Emily इस बास से गुस्टा थी कि Sean ने स्टेफणी के साथ relationship कर लिया और स्टेफणी इस बास से गुस्टा थी कि Sean ने Emily को accept लिया एमली स्टेफनी की गुसे से पूरा फाइडा उठाती है और एक प्लैन बनाती है स्टेफनी एमली को पबलिक की नजरों में फिर से जहिर करें और यह statement दे कि शॉन ने एमली पर जल्म किया है और शॉन एमली को अब्यूस करता है स्टेफनी एमली की बात मान जाती है शौन अरेस्ट हो जाता है लेकिन कुछ दिर के बाद वो बेल पर रेहा हो जाता है स्टेफनी को ये सब करना अच्छा नहीं लग रहा था वो अपने दिल को चेंज करती है और शौन के साथ एक फेक ड्रामा परफॉर्म करने को कहती है जिसके वज़ा से एमली अपना क्राइम खुद एकसेप्ट करेगी स्टेफनी ने हिडिन माइक्रोफोन प्लैन किये थे जिसकी रिकॉर्डिंग पुली सुन रही थी अच्छानक बातों बातों में स्टेफनी शौन को फेक शूट करती है एमली एमोशनल होकर अपना क्राइम कनफेस्ट करती है लेकिन शौन के ओवर एटिंग के बिना पर एमली को अंदाजा हो जाता है कि ये एक छलके सिवा कुछ नहीं और वो अपने ब्रेसलेट में से हिडिन माइक्रोसकोप को तोड़ देती है एमली का कहना था कि मैं तुम दोनों को मार कर इसे मडर सुसाइड का नाम दे दूँगी ये कहते ही एमली शौन के शूडर पर शूट करती है फिर एमली अपने गन का मूँ स्टेफनी की तरफ करती है लेकिन बैम इस स्टेफनी के ड्रेस में बटन की जगा एक हिडन कैमरा था जिसमें स्टेफनी के विलोग पर लाइव स्ट्रीमिंग चल रही थी एमली ने सब के सामने अपना क्राइम कनफेस किया होता है एमली वहाँ से भागती है लेकिन स्टेफनी इस विलोग का एक फैन उसे रोखने के लिए कार से हिट करता है एमली अरेस्ट हो जाती है क्लोजिंग टेक्सिस में बताते हैं शौन की सेकंड नौविल न्यू यॉर्क स्टाइम बेस सेलर नौविल बन गई थी और वो ब्रेकले का फेमस प्रोफेसर बन गया था जहां तक बात प्रेस्टेफनी की वो किसी को डेट कर रही थी स्टेफनी के विलोग के वन मिलियन फॉलोवर्स हो गए थे और उसका शो मॉर्णिंग शो में कनवर्ट हो गया था और वो पार्ट टेक्टिव भी थी लास्ट में एमली प्रिजन में होती है और वो बास्केट बॉल मैच विन करती है अगेंस्ट कैदियों से दी एंड ओके गाईस लेस्ट गो टो रिवेल दी एंडिंग 14 एर्स बात जब फेद ने एमली से कॉन्टैक किया एमली खुश थी लेकिन फेद ने एमली को धमकाना शुरू कर दिया तो एमली ने एक माइंड ब्लोइंग प्लैन मनाया एमली स्टैफनी के विलॉग देखती थी और एमली ने स्टैफनी के अकेले पन का पूरा फायदा उठाया और उसे अपने करीब कर लिया ताके बाद मैं एमली स्टैफनी का यूज कर सके शौन से इंशूरेंस मिलियन डॉलर निकलवा के अपने बेटी निके के साथ यहां से दूर चले जाने के लिए पहले उसने अपनी बेहन का मडर किया जिससे सब को लगे के एमली के दैध हो गई है इससे इंशूरेंस के मनी मल जाएंगे फिर वो इस स्कैम में शौन और स्टैफनी को फसा देगी लेकिन स्टैफनी ने उसके पास्ट का सारा सच जान लिया था और अब एमली स्टैफनी का कुछ बिगार नहीं सकती थी इसी लिए एमली ने सारी कहानी शौन पर डाल दी जिससे स्टैफनी को लगे के शौन इन सब स्कैम प्लैन का मास्टर माइंड है स्टैफनी एक पल के लिए एमली की बातों में आ भी जाती है लेकिन बाद में स्टैफनी को रेयलाइज होता है कि एमली का प्लैन ही था अपने अबियूसे फादर को मारने का और वो एमली का ट्रस कैसे कर सकती है इसी बात को लेकर स्टेफनी शौन के साथ एक फेक प्लैन बुनती है जिसके बिना पर एमली अपना क्राइम कनफेस करे लेकिन एमली होश्यार थी उसने इस पूरे जाल को भाप लिया बट एमली स्टेफनी का जादर नुकसान करती स्टेफनी एमली को सू कर देती है और एमली सलाखों के पीछे चली जाती है गाइस इस मूवी की थीम की बात की जाए तो इस मूवी की स्टोरी बहुत कॉमन है लेकिन इस movie में एक कहवत है हर चमक्ती हुई चीज सोना नहीं होती जहां तक इसकी direction की बात की जाए वो average है but not bad मैं आप लोगों को ये ही कहूंगी कि आप लोग इस movie को at least एक बार तो जरूर देखें